Hello friends, Amina boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज की क्लास के अंदर मैं आपको सलवार की कटिंग सिखाऊंगा कि आप किस तरीके से सलवार की कटिंग कर सकते हैं, वो भी बहुत ही फिनिशिंग के साथ। इसके अंदर आपको पूरी डिटेल में बताया जाएगा। आप इस वीडियो का एंड तक देखिए, आप आराम से सलवार कटिंग करना सीख जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सलवार में सिर्फ और सिर्फ तीन नाप होते हैं। अगर आपके पास वो तीन नाप हैं तो आप सलवार को आराम से कटिंग कर सकते हैं। तो वो तीन नाप क्या होंगे, जैसे कि अब जो सलवार आपको मैं कटिंग दिखा रहा हूँ, इसकी लंबाई है छत्तीस, ठीक है, ये लंबाई हो गई। इसकी जो नीचे की मोहरी है वो हम रखेंगे यहाँ पे दोस्तों छः इंच, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो इसकी हिप है, इसकी जो हिप है मैंने मेजरमेंट करी है, इसकी हिप है दोस्तों आपकी आएगी छत्तीस, ठीक है। तो ये आपका पूरा मेजरमेंट हो चुका। अब आपको ये राउंड में हिप लिए, ठीक है, राउंड में हिप कैसे लेना है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि ये नाप आप देखिए यहाँ पे ध्यान से, इस तरीके से इंची टेप लेके हम ऐसे नापते हैं तो यहाँ पे देखिए आप 42 आ रहा है। इसी तरीके से आपको राउंड में हिप नापना है तो यह नाप आपका आएगा 36 इंच। तो दोस्तों इस तरीके से आपका ये नाप हो गया। अब आप इसकी कटिंग कैसे करेंगे, क्योंकि देखिए मेजरमेंट जो है आपका ये ये मेजरमेंट लेने की हम वीडियो आगे बताएंगे आपको कि आप मेजरमेंट को किस तरीके से लेंगे, और हमारी एक वीडियो स्पेशल बनी हुई भी है इसके ऊपर, आप उस वीडियो को मेजरमेंट लेना सीख सकते हैं, क्योंकि मेजरमेंट बिल्कुल सेम होगा। उसके बाद आपको कटिंग करने के लिए क्या करना है और किन बातों का ख्याल रखना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे देखना है छत्तीस, कि छत्तीस लंबाई अगर आपको बनानी है तो ये जो सलवार बता रहा हूँ तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आपको मैं सलवार कटिंग बताऊँगा, कम अर्ज में, बड़े अर्ज में, हर तरीके से आपको बताई जाएगी। तो ये देखिए सबसे पहले हमारे पास ये कपड़ा है, ये कपड़ा आपका देखिए चार तय में है, एक दो तीन चार। ये डबल में हम मान के चलेंगे इसको। हम डबल में जब इस कपड़े को नापते हैं तो इसका कपड़े की लेंथ कितनी आएगी दोस्तों, हम इसको ऐसे नापेंगे, ये आ रहा है दोस्तों 110 सेंटीमीटर। 110 को जब हम डबल करेंगे तो ये सवा दो मीटर से कम थोड़ा, यानी दो बीस आ रहा है, ये सवा दो मीटर हमारा ये कपड़ा है। तो दोस्तों सवा दो मीटर कपड़े के अंदर अब हमें यहाँ पे क्या करना है, आप देखिए सबसे पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें बताऊंगा, उसका खास तौर पे ध्यान रखें। सबसे पहले जब आप कटिंग करने जाएंगे तो आपको यहाँ पे अपनी किनारी पे ध्यान देना है। जैसे आप ये किनारी देखेंगे, ये किनारी दोस्तों बिल्कुल ओके है, इसमें किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कोई कोई किनारी होती है जिसमें ऐठन होती है, यानी कि इस तरीके से खिंचाव होता है। अगर आप उस किनारी को कटिंग नहीं करेंगे तो वो सलवार बनने के बाद आपने देखा होगा साइड से झोल आती है, तो वो इसी वजह से आती है। तो ये ये आप किनारी देख रहे हैं बिल्कुल ओके है, तो इससे आपको ज़रूरत नहीं है कटिंग करने की। लेकिन अगर किनारी में आपको खिंचाव नज़र आता है तो आप इसकी किनारियों को पूरा कटिंग कर लें, उसके बाद आप जो है इसे बनाएँ। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, टेलर लोग इसमें अपनी ओवरलॉक बचाने के चक्कर में यहाँ पे इस किनारे को कटिंग नहीं करते। ये एक मेहनत भी होती है, क्योंकि आप अगर किनारी कटिंग करेंगे तो आपको ओवरलॉक करनी होगी। इस चक्कर में लोग जो किनारे कटिंग नहीं करते, लेकिन मैं ज़रूर कटिंग करता हूँ। इससे क्या होता है, सलवार में एक बेहतर फिनिशिंग आती है। उसके बाद आप देखेंगे कभी कभी कपड़े पे इस तरीके का ये आ जाता है, इसका निशान दोस्तों नहीं जाएगा। जब आप बुकिंग लें तो आप कस्टमर को इस चीज़ का खास तौर पर बता दें। तीसरी चीज़ दोस्तों आप देखेंगे किनारे यहाँ पर आपके मुड़ रही है, ठीक है, इधर आपका कपड़ा थोड़ा सा ऐसे हो रहा है, ठीक है। ये जितनी भी चीज़ें हैं आपको यहाँ पे लगानी दोस्तों इसको प्रेस, ठीक है। प्रेस लगाने का एक सिंपल तरीका मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप इसे प्रेस करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने कपड़े को ऐसे रखा, ऐसे रखने के बाद अब यहाँ पे मैं प्रेस लेता हूँ, और प्रेस आप कोई भी यूज़ करें, मैं जैसे ये यूज़ कर रहा हूँ, ये आपके ऊपर डिपेंड है आप कौन सी प्रेस यूज़ करते हैं। तो आपको देखिए इसको इस तरीके से प्रेस लगाना है। जब ये प्रेस से किनारी साफ़ हो जाएगी ऐसे करके, ये देखिए यहाँ पे प्रेस से आपकी किनारी साफ़ होगी, तो आपको पूरे कपड़े पे भी प्रेस लगानी है जिससे कि बिल्कुल झोल ना रहे। तो ये देखिए मैं यहाँ पे प्रेस लगा रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे प्रेस लगा रहा हूँ दोस्तों इस तरीके से। और जो भी किनारी हमारी मुड़ी हुई थी हम इसको सीधा करेंगे। अभी थोड़ी प्रेस ज़्यादा गर्म नहीं है तो आपको ऐसे ऐसे प्रेस लगानी है। और जब आपकी झोल यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी, देख सकते हैं आप प्रेस लगने का जो झोल थी वो ख़त्म हो गई। अब आपको सिंपल दोस्तों क्या करना है, कोई भी कपड़ा हो, ठीक है, प्रेस के बारे में आपको ज़्यादा नहीं बताएंगे हम क्योंकि शुरू से बता रहे हैं, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब कोई भी कपड़े को आपको प्रेस लगानी, इसको ऐसे लिया, इसको हम ऐसे करेंगे, फिर इसको ऐसे पकड़ के दोनों तरफ से फिर इसको कपड़े को हम ऊपर ले जाएंगे, ठीक है। ये नहीं कि पूरा, थोड़ा थोड़ा करके, और फिर इसको ऐसे हाथ लगा के दोस्तों उल्टी तरफ से आपको हमेशा प्रेस करनी है, क्योंकि सीधी तरफ से कभी कभी कोई प्रिंट होता है उसमें शाइनिंग वगैरह जाने का खतरा है, तो आप हमेशा बैक साइड से इस तरीके से दोस्तों प्रेस करेंगे। और याद रखें कोई कढ़ाई वाला पीस होता है जिसमें मोती सिप्पी होती है तो उसके अंदर एक तार की कढ़ाई होती है। अगर आपको पता है कि वो तार की कढ़ाई है तो उस पर प्रेस ना लगाएं, वरना सारी कढ़ाई मोती झड़ जाएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए प्रेस लगा लेनी है। मैंने आपको एक स्टेप बताया, यह है हमारा दूसरा स्टेप, ठीक है। दूसरे स्टेप के बाद आप देखेंगे जो हमारा कपड़ा ऐसे फोल्ड था, हमें ऐसे पकड़ना है और फिर इसको ऐसे रखना है। फिर दोस्तों इसको हम ऊपर की तरफ ले जाएंगे और यही प्रोसेस करते हुए पूरे कपड़े पे हम प्रेस लगा लेंगे। अगर आपका कपड़ा यहाँ पे 5 से 6 मीटर भी है तो भी आप इस तरीके से प्रेस लगाएंगे, आपको कभी भी परेशानी नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों हम इसको प्रेस लगा लेते हैं, फिर आपको हम कटिंग बताते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने कपड़े को वैसे प्रेस लगाया आपको जैसे मैंने बताया था, और आप देख सकते हैं पूरा कपड़ा प्रेस लग चुका है। अब हमें यहाँ क्या करना है दोस्तों, हमेशा कपड़े को जब आप कटिंग करेंगे तो ज़्यादातर प्लेन कपड़ों में, ठीक है, कढ़ाई वालों का मैं अलग आपको बताऊंगा क्योंकि बेसिक चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूं, तो शुरू से लेके एंड तक आपको बताया जाएगा, ठीक है। इसमें टाइम भी लगेगा लेकिन रोज़ की आपको एक वीडियो मिलेगी। अब ये उल्टी साइड है, ध्यान रखें, अगर आपको उल्टी साइड प्लेन कपड़े में, इसमें तो आप देख सकते हैं हल्का सा ये प्रिंट है, ठीक है, इस तरीके की एक बुनाई हो रखी है, ठीक है, लेकिन इसमें हम आराम से पता लगा सकते हैं। लेकिन एक प्लेन कपड़ा होता है जिसमें शाइनिंग का फ़र्क होता है, और अगर आपको दिक्कत होती है कि सीधा उल्टे में आपको प्रॉब्लम आ सकती है तो आप उल्टी साइड में ऐसे एक निशान लगा लेंगे, इस चीज़ का खासतौर पर ध्यान रखें। फिर आपको ऐसे पकड़नी किनारी, ठीक है। ये जो मैं तरीका बता रहा हूँ ना, ये सबसे सरल तरीका बता रहा हूँ सलवार कटिंग करने का। इसको दूसरी तरफ वाले से मिलाना है और इसको मिलाने के बाद देखिए यहाँ से ऐसे पकड़ना है और सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको इसका अर्ज बता देता हूँ, क्योंकि जो मैंने आपको कपड़े का अर्ज बताया था तो मैं ज़्यादातर कौन सा कपड़ा यूज़ करता हूँ इसके लिए बता देता हूँ। सवा दो मीटर मैंने कपड़ा लिया, इसका अर्ज कितना है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों 43। मैंने आपको बोला था कि उनतालीस से लेके बयालीस तिरतालीस तक का कपड़ा होना चाहिए, तो ये 43 कपड़ा है हमारे पास। अब इसको हम डबल में देखिए मिला चुके हैं इस तरीके से, और इसको हम अब ऐसे लेंगे दोस्तों। देखिए थोड़ी आगे की तरफ कपड़ा रखना है आपको, क्योंकि वीडियो में अच्छी तरीके से मैं दिखा पाऊँ इसलिए जो है थोड़ा सा कपड़े को हम आराम से लगा लगा रहे हैं, मतलब वरना फटाफट ही आराम से बिछ जाता है। जब आप आराम से करेंगे कटिंग तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। फिर नीचे की तरफ से आपको किनारे को मिलाना और ऐसे पकड़ते हुए आना है। चारों किनारे आपको बिल्कुल इक्वल कर लेनी है, इस चीज़ का खास तौर पर ध्यान रखिए। जब किनारे को इक्वल कर लेंगे, देखिए कोई खिंचाव नहीं है। अब इसको ऐसे पकड़ना है, देखना है कोई झोल नहीं है, तो आपको इसको ऐसे सेट कर देना है। अभी ऐसे सेट करने के बाद ध्यान रखें इसको हम अपने तरफ ऐसे खींचेंगे, ठीक है। ये हमने इसको ऐसे खींच लिया और यहाँ से हम कपड़े को भी ऐसे सेट कर लेंगे। दोस्तों सेट करने के बाद अब आपको यहाँ पर कपड़े को ऐसे देखना है, तो आप देखें कपड़ा हमारा सबसे डाउन ये वाला हिस्सा आ रहा है, तो हमें एक अंदाजे से यहाँ पर फुट्टे को रखना है और इस तरीके से निशान लगा लेना है। ये सीधा निशान दोस्तों, इससे कपड़ा आपका सीधा हो जाएगा, ठीक है। सीधा होने के बाद अब दोस्तों हमारे को यहाँ पे जो लंबाई है सलवार की 36, तो हमें कैसे नाप लेना है, ये देखिए दोस्तों 5 इंच आपको लेना है ऐसे, और जब इसको ऐसे लेके जाएंगे तो जो 36 लंबाई आपकी है आपको पूरा 36 इंच पे निशान लगा देना है। तो दोस्तों आपका 36 पे निशान लग गया। अब इस निशान को लगने के बाद मैं अंदाजे से इसको इस तरीके से दोस्तों निशान लगा लेता हूँ, ठीक है। निशान लगाने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, पोंचा देखना है। जो इसकी मोरी है वो है दोस्तों 6 इंच, 6 इंच की मोरी है, तो यहाँ पर आपको 1 इंच कम करके 5 इंच पे निशान लगाना है, ठीक है। ये निशान क्यों लग रहा है, जब स्टिचिंग वाली वीडियो देखेंगे तो आप समझ जाएंगे। 5 इंच पे निशान लगाना है, उसके बाद 6 इंच की मोरी है तो हमें करीब 2 से 2.5 इंच एक्स्ट्रा रखना है, क्योंकि हम जब इसको एंड में सिलाई लगाएंगे तो हमें थोड़ा कपड़ा चाहिए होता है, तो हम इसको 6 इंच की मोरी है तो 2.5 इंच एक्स्ट्रा करके 8.5 पे निशान लगा लेते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये हमने निशान लगा लिया। अब आते हैं हम अपनी बेल्ट के ऊपर। तो दोस्तों ये देखिए हिप कितनी है, 36, इसमें प्लस करेंगे हम 10, हिप का जो आपको नाप बताया था ये हो जाएगा दोस्तों 46। 46 का हाफ आपका होगा, 46 को दो जगह भाग करोगे आप, नाप आएगा 23। 23 इंच की हमें बेल्ट चाहिए, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा 23 इंच की बेल्ट के लिए दोस्तों, यहाँ पे ना आपके पास कपड़ा देखिए यहाँ पे काफ़ी है। पहले तो आपको एक लंबाई रखनी है, हम क्योंकि बेल्ट की जो चौड़ाई कटिंग करेंगे वो करेंगे 9 इंच या 8.5 इंच, ठीक है। तो इसके बाद हमें देखना है कि यहाँ पे हमारी लंबाई अगर बच गई तो हमें अब तेईस तेईस का नाप लेना है। तो यहाँ पे देखिए 23 है तो हम आधा इंच एक्स्ट्रा लेके 23 का आधा 11.5, उसका हाफ लेके 12, इसको ऐसे निशान लगा के देख लेना है। ये निशान हम क्यों लगा रहे हैं अभी मैं आपको समझा देता हूँ। दोस्तों ये निशान हमने इसलिए लगाया है क्योंकि यहाँ का अब जो कपड़ा है हम इसको पूरी की पूरी वहाँ पे कली डाल लेंगे तो थोड़ी सलवार और लूज़ हो जाएगी। अब यहाँ पे करना क्या होगा दोस्तों, देखिए सब निशान लगाने के बाद देखिए यहाँ पे निशान लगा लिए, यहाँ पे हमने जो पाँच रखा था तो एक निशान आपका यहाँ पे भी पाँच इंच लगेगा, जो आपका पोंचे का छः इंच होगा, ठीक है, उससे एक इंच कम पाँच यहाँ पर जैसे हमने यहाँ पे लगाया था। अब हम यहाँ से आ जाते हैं दोस्तों, सीधा यहाँ पर इंची टेप को ऐसे रखेंगे और तकरीबन लंबाई में मैं 18 इंच में निशान लगा रहा हूँ। अब आप लोगों के कमेंट्स आएंगे 18 पे आपने किस हिसाब से लिया। दोस्तों ये एक अंदाज़ा होता है, ठीक है। अगर आपके पास कपड़े की इतनी लेंथ है कि 18 के बाद आपके यहाँ पर देखिए 18 के बाद आप देख सकते हैं 25-26 है, ठीक है, तो आप यहाँ पर जो है लेंथ को 18 से 19 भी कर सकते हैं। मैं ज़्यादातर 17, 18, 19 रखता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं रखता, ठीक है। लास्ट मेरा 17, 18 होता है। इसको लगाने के बाद आपको फुटा लेना है, इसको हम ऐसे करेंगे तिरछे में और ये निशान लगा देंगे। आप देख सकते हैं मोरी का जो हमने ढाई इंच प्लस करा था उससे हमने यहाँ पे निशान लगा दिया। दोस्तों निशान लगाने के बाद इसकी हम करेंगे कटिंग। तो कटिंग को किस तरीके से करना है आप देखिए, सबसे पहले हम इसको यहाँ से ऊपर की तरफ से इसको ऐसे कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद इसको हम हटा देंगे। जो हमने पाँच पे लगाया था कट, इस पर ज़रूर लगाना है क्योंकि दोस्तों कट की वजह से आप जो इसको समझ पाएंगे। ये हमने कट लगा दिया, एक ये कट लगेगा, ये होता है सेंटर क्रीज का कट, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ वाला हिस्सा जो है इसको हम करेंगे सीधी कटिंग। फिर उसके बाद दोस्तों इसको हम इस तरीके से सीधा कटिंग कर लेंगे। ये सीधी कटिंग हो गई, ठीक है। सीधी कटिंग करने के बाद ये वाला जो हिस्सा है दोस्तों इस पे हम यहाँ पे पाँच इंच वाले पे कट कर लेंगे। ये हमारे यहाँ पे देखिए कटिंग हो चुकी। अब हमें इसको ऐसे खींच लेना है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे लंबाई दोस्तों अट्ठारह है। अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा, ये जो कलियाँ हैं इसको ऐसे पकड़ के यूँ घुमा लेना है। घुमाने के बाद आप देखेंगे दोस्तों हमने जो निशान लगाया था वो ये निशान है, ठीक है। यहाँ से हमारी बेल्ट आराम से वहाँ निकल जाएगी। तो हम इसको ऐसे पहले सीधा कर लेते हैं अंदाजे से। सीधा करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम जो आसन की लंबाई लेंगे वो मैं इसमें ले रहा हूँ दस इंच। अब ये आसन की लंबाई दस इंच कैसे ली वो भी आपको मैं बता दूंगा। अब जैसे मान लो एक अंदाजे से एक निशान मैंने ये लगा लिया। अब जो हमने अठारह इंच का यहाँ पे नाप लिया था, ठीक है, इसको हम तकरीबन रखेंगे उन्नीस इंच। तो ये देखिए दोस्तों उन्नीस इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है, तो हम उन्नीस पे निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद इसको हम इधर वाले निशान से उन्नीस वाले पे मिला के ऐसे निशान लगा लेंगे। अब दोस्तों हम करेंगे कटिंग इसकी। तो देखिए हम इसको ऐसे सीधा कटिंग करेंगे, फिर हम इसको ऐसे कटिंग करेंगे।
कटिंग करने के बाद ये वाला जो हिस्सा है इसको हम ऐसे कटिंग करके किनारे वाली साइड से हम इसको ऐसे कटिंग कर लेंगे। तो आप देखेंगे ये कपड़ा हमारा बचा है और ये जो हमारी है कली, आपको मैं खोल के यहाँ दिखा देता हूँ। देखिए सलवार और ये हमारी कली हो गई, ठीक है। इस तरीके से ये जोड़ लगेगा, ये बन गई कली। अब मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखें आप, जब आप सलवार को ऐसे रखेंगे, ठीक है, ये हमने रख लिया और मैं आपको घेरा भी बता देता हूँ। ये हमने इसको ऐसे रख लिया, देखिए, ठीक है। अब आप इसकी लुक यहाँ से देखें पूरी, यहाँ से नीचे से आप देखेंगे तो इस तरीके की सलवार की आपको दिख गई कटिंग। अब यहाँ पे मैं आपको घेरा नाप के दिखा देता हूँ, जो हमारा ये चार तय में, याद रखें चार तय की मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक दो तीन चार, चार तय में जब इंची टेप आप रखेंगे तो ये घेरा कितना जा रहा है दोस्तों, तीस इंच, करीब उनतीस के आसपास तैयार आ जाएगा। अब दोस्तों अगर आप कोई हैवी लेडी जिसकी हिप करीब तकरीबन पचास इंच है या चौवन इंच है, उसका घेरा भी अगर आपका पच्चीस इंच के आसपास आ रहा है, यानी उसकी भी ये सलवार बिल्कुल परफेक्ट आएगी, क्योंकि किसी किसी में कपड़ा इतना कम होता है कि 25 घेरा हमारा आता है, हमारी कली कम आती है, तो भी आप आराम से उस मतलब उसको दिक्कत नहीं होगी, बहुत आराम से सलवार इसकी बन जाएगी। अभी हमारी सलवार आराम से निकल चुकी है, तो इसको फोल्ड करने का जो तरीका है, हम इसको कली को ऐसे रखेंगे, देखिए, फिर इसको हम एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, ठीक है। ये फोल्ड करने के बाद इसको हम ऐसे कर लेंगे, तो ये हमारी सलवार फोल्ड हो चुकी। तो दोस्तों अब हम करेंगे बेल्ट की कटिंग। तो आप देखेंगे हमारे पास ये कपड़ा बचा है, इसको हम ऐसे ओपन करके देखेंगे, ठीक है, आराम से। और जो हमारी बेल्ट थी दोस्तों तेईस इंच हमें डबल में तैयार चाहिए, क्योंकि फोर्टी सिक्स इंच हमारे को राउंड में चाहिए। तो तेईस इंच बेल्ट के लिए हमने जो कटिंग करा था चौबीस, एक इंच मार्जिन जाएगा, तो आप देख सकते हैं साढ़े चौबीस आ रहा है। इसे हमें सेट करना है। सेट कैसे होगा वो आपको हम बता देते हैं। तो देखिए इसको हम ऐसे रखेंगे, ध्यान से देखें। रखने के बाद आपको यहाँ पे दिखता होगा दोस्तों ये हल्का फुल्का टेढ़ा कपड़ा है कुछ भी, इसको हम इक्वल, अगर आपके पास कपड़ा मतलब अच्छा खासा है तो आप इसे थोड़ा सा सीधा कर सकते हैं। अगर कपड़े की कमी है तो ना छेड़ें, ये नेफे में पलट जाएगा, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और इसको हम यहाँ से ऐसे सीधा करेंगे। अब दोस्तों ये जो निशान है हमारा, यहाँ पे हल्का निशान लगा है, ये निशान है, इससे हम तकरीबन नौ इंच के आसपास इसको निशान लगा लेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी हम इसे नौ इंच का निशान लगा लेंगे। नौ इंच का निशान लगाने के बाद इसको हम करेंगे सीधा। सीधा करने के बाद इसको हम ऐसे करके दोस्तों तेईस इंच की हमारी बेल्ट है तो हमें चौबीस इंच पे निशान लगाना है, एक इंच का हमारा मार्जिन जाएगा, तेईस इंच बेल्ट तैयार आ जाएगी, ठीक है। हमेशा जो भी बॉडी मेजरमेंट हिप का आप नापते हैं उसमें दस इंच प्लस करके बेल्ट निकालनी, इस चीज़ का ध्यान रखें। और अगर बना हुआ सूट है तो उसके हम आपको आगे बता देंगे। इसको हम कर लेंगे दोस्तों इस तरीके से कटिंग, बिल्कुल निशान पर।
और ये चीज़ ना आपको बेसिक में पूरी डिटेल में दोस्तों बताई जा रही है, जो कि बिल्कुल हमारे आपके लिए फ्री है। आप कमेंट करके हमें जो भी ये बता सकते हैं कि हमें इसी तरीके से सीखना है, तो हम आपको इसी डिटेल में दोस्तों सिखाते रहेंगे। अब ये देखिए दोस्तों हमारे यहाँ पे बेल्ट कटिंग हो गई। बेल्ट कटिंग के बाद दोस्तों हमारे यहाँ पे सलवार कटिंग हो गई। अब मैं आपको यहाँ पे थोड़ी चीज़ और बता रहा हूँ, उस चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों। यहाँ पे आधा इंच का हमारा बेल्ट में जुड़ेगी, उसके बाद तकरीबन हमें लंबाई रखनी है छः इंच तैयार। ध्यान रखें छः इंच तैयार रखनी बेल्ट बनने के बाद। यहाँ पे निशान लगा लें और इसको जब आप फोल्ड करेंगे तो छः इंच के बराबर ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे नेफा आपका पलट जाएगा, आधा इंच के आपकी बेल्ट यहाँ पे दब जाएगी। टोटल बेल्ट जो तैयार आएगी वो आएगी दोस्तों छः इंच। क्योंकि आपका एक सवाल होगा कि आपने ऊपर पाँच इंच लेके कैसे कटिंग किया, वो आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे करा है। अब देखिए दोस्तों जो मैंने सूट कट वो सलवार कटिंग करी थी, इसको मैं दोबारा से ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद आपको अब मैं जो बताने जा रहा हूँ उसको ध्यान से देखें दोस्तों। अभी मैंने लंबाई कितनी छोटी कटिंग करी, पाँच इंच, लंबाई में हमारी छत्तीस आ गई, ठीक है। अब हमारी बेल्ट तैयार आई छः इंच, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच इंच हमने कम करा, बेल्ट तैयार छः इंच है, तो क्या होगा दोस्तों एक इंच लंबाई बढ़ जाएगी। लेकिन यहाँ पे अब ध्यान दीजिए, हम आधा इंच मार्जिन आपका यहाँ पे जाएगा, आधा इंच मार्जिन आपका यहाँ पे जाएगा। टोटल में दोस्तों आप देखेंगे जो पाँच इंच हमने निशान लगाया था, एक इंच का मार्जिन देने के बाद छः इंच की बेल्ट हमारी, मतलब छः इंच की लंबाई छोटी हो जाएगी और छः इंच की लंबाई छोटी होने के बाद ये छः इंच के दोस्तों बेल्ट आ जाएगी, तो आपकी लंबाई ऑटोमेटिक पूरी हो जाएगी। और उसके बाद दोस्तों आप आसन में प्रॉब्लम होगी कि आसन किसमें कितना रखें, तो ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से देखिए। एक हल्के साइज़ में, ठीक है, नॉर्मल साइज़ में आसन जो आपको रखना है, जैसे काफ़ी पतली लड़की है चौदह इंच रख लेंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए थोड़ा एक मीडियम साइज़ आता है तो आप उस जगह पे चौदह की जगह पंद्रह कर लेंगे, ठीक है। एक आता है आपका मीडियम से थोड़ा सा हैवी, तो आप यहाँ पे सोलह कर लेंगे। और एक आता है आपका सबसे ज़्यादा हैवी, तो वहाँ पे सत्रह इंच का टोटल में आसन रख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो आपका आसन तैयार आएगा वो कितना आसन आएगा ये भी हम आपको बता देते हैं दोस्तों, ध्यान से देखें। हमने यहाँ पे जो लंबाई ली है दोस्तों वो ली है हमने दस इंच, ठीक है। दस इंच में एक इंच हमारा मार्जिन चले जाएगा, बचेगी नौ, और नौ छः इंच की बेल्ट हो जाएगी, तो नौ और छः हो गया दोस्तों पंद्रह। ये मैंने अंदाजे से रखा है। और दोस्तों आसन में घबराने की कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आसन आपका छोटा या बड़ा हो जाता है तो इसके ऊपर भी हम आने वाली वीडियो में बताएंगे कि आप इसको छोटा बड़ा कैसे कर सकते हैं। दोस्तों आपको वीडियो कैसे लगी हमें ज़रूर बताएं। Thank you for watching.